हेलो एवरीवन, मैं हूं श्रीनाथ और आप देख रहे हो SG royal work. Guys आज के इस वीडियो में हमारे पास है स्प्लेंडर प्लस और उसमें एक झटके के प्रॉब्लम है, झटके ले रही है बाइक। तो प्रॉब्लम एक छोटा सा है बट प्रॉब्लम को सोल्व करना बहुत ज़रूरी है। तो गाइस चलिए फटाफट बिना देरी के वीडियो को करते हैं स्टार्ट। पहले तो प्रॉब्लम देखते हैं और फिर उसको सोल्यूशन करते हैं। तो फाइनली बाइक को स्टार्ट करके देख लेते हैं। यहीं पे स्टार्ट कर दिए हमने और किस तरह का प्रॉब्लम है वो पहले तो आपको दिखा देता हूँ। यहीं पे अभी ऐसे ही एक्सीलेटर देते हैं, यहीं पे आप देख सकते हो गाइस बाइक झटके ले रही है, एक्सीलेटर जो वो कट रहा है। फिर इसको फुल एक्सीलेटर देंगे ना तब कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आएगा, बट आधा एक्सीलेटर में झटके ले रही है बाइक। तो यहीं पे एक बार केप निकाल के पावर भी कैसा आ रहा है वो भी चेक कर लेते हैं, आपको दिखा देता हूँ यहीं पे। तो अभी स्टार्ट करते हैं बाइक को। यहीं पे आप देख सकते हो पावर जो है वो हमारा कंप्लीट आ, आ रहा है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है पावर में। दोस्तों काफ़ी बार क्या होता है प्रॉब्लम जो है वो हमारे बिल्कुल सामने ही होती है बट इसको ना देखते हुए हम दूसरी चीज़ों को चेक करते हैं। ऐसा आज हमारे साथ भी हुआ है। तो इसी स्प्लेंडर प्लस में हमने काफ़ी सारी चीज़ें चेंज करके भी देख ली, कोयल वगैरह और प्लग वगैरह और कार्बोरेटर को भी क्लीन कर लिया, बट एक छोटी सी मैकेनिक की मिस्टेक की वजह से ऐसा प्रॉब्लम आया हुआ है। यहीं पे आप देख सकते हो इसमें एक्सीलेटर केबल जो है वो बिल्कुल नया है और कस्टमर ने भी बोला कि दो दिन पहले इसमें एक्सीलेटर केबल डलवाया, प्लग डलवाया और उसके बाद में ही प्रॉब्लम आई है। केबल डलवाया उसके बाद में ही बाइक जो है वो ऐसे ही झटका ले रही है। एक के बाद एक चीज़ आपको दिखाता हूँ। यहीं पे प्रॉब्लम फाइनली हमें मिल चुकी है बट आपको दिखाने के लिए ये वीडियो पूरा बनाया है क्योंकि आपके साथ भी अगर इस तरह का प्रॉब्लम आता है तो आप आसानी से इसको सोल्व कर सकते हो। तो गाइज़ यहीं पे एक्सीलेटर केबल जो है इसको चेंज करने के लिए ये ऊपर का केप जो है वो कार्बोरेटर का ओपन करना पड़ता है और स्लाइड वगैरह निकालना पड़ता है। तो यहीं पर इसको हम पहले निकाल लेते हैं और यहीं पे आप देख सकते हो इस तरह का कुछ पार्ट जो है उसको स्लाइड बोलते हैं या तो फिर कोई अलग लैंग्वेज में जो भी बोलते हैं मैकेनिक। और इसको निकाल लेने के लिए इसी तरह करना पड़ता है। इसको पहले दबा के ये एक्सीलेटर केबल को निकाल के फिर इसको ऐसे ही निकाल लेना होता है। अब गाइज ये रहा एक तो स्प्रिंग, ये रहा उसका केप और अंदर जो है वो केबल है इसका। और यहीं पे जो स्लाइड है इसको हम जस्ट यहीं पे दिखाते हैं आपको, यहीं पे हम रखते हैं। तो यहीं पे आप देख सकते हो इसी तरह की कुछ स्लाइड रहती है। यहीं पे ये पूरा भाग खाली रहता है, उस इस तरह इस साइड से ये स्लाइड जो है वो कार्बोरेटर में बैठती है। और ऊपर की साइड यहीं पे आप देख सकते हो एक इसी तरह का इसके ऊपर एक लॉक रहता है। गाइज वो लॉक यहीं पे आपको नहीं दिख रहा होगा, यहीं पे आप देख सकते हो ये जो पिन है वो ऐसे ही बाहर निकल जा रही है, बट इसके ऊपर एक लॉक रहता है जिसकी मदद से ये जो पिन है वो बाहर नहीं निकल पाती है। तो गाइज यहीं पे ये जो लॉक उसके ऊपर रहता है वो अभी नहीं दिख रहा है। प्रॉब्लम जैसे कि मैंने बताया पहले से ही हमें मिल चुका था, बट वीडियो जो है वो पूरा आपके लिए ही बनाया है ताकि आपको भी इस प्रॉब्लम के बारे में पता लग सके। तो ये जो पिन है इसके ऊपर लॉक रहता है और यहीं पे आपको दिखाता हूँ, हमने दूसरी स्लाइड जो है उसमें से निकाल के एक लॉक लाए हैं। ये लॉक आसानी से मिलता नहीं है ऐसे ही, बट पुराना जो कार्बोरेटर किसी पर किसी के पास रहेगा उसके पास से ये निकाल के हम लाए हैं यहीं पे लॉक। तो ये इस तरह का लॉक रहता है, इसको हमें ये स्लाइड की पिन के ऊपर बिठाना होता है ताकि ये जो पिन जो है वो ऊपर नीचे नहीं हो पाएगी लॉक की वजह से। और अभी क्या हो रहा है, एक्सीलेटर जब हम देते हैं तब ये स्लाइड ऊपर होगी, फिर ऐसे ही नीचे रखेंगे तो ये जो लॉक है वो ऊपर नीचे होता रहेगा, उसकी वजह से बाइक जो है वो हमारी झटके ले रही होती है। और फुल एक्सीलेटर जब भी हम देंगे तब स्लाइड पूरा ऊपर आ जाएगा और ये जो पिन है वो भी पूरा ऊपर रहेगा, तो उसी टाइम पे बाइक जो है वो झटके नहीं ले रही होती है। तो गाइज फाइनली ये जो लॉक है इसको बिठा के हम बाइक में करते हैं कार्बोरेटर में स्लाइड को इंस्टॉल और बाइक को करते हैं स्टार्ट। तो ये जो लॉक को बिठाने का आसान तरीका यही होता है, इसको एक प्लेयर से ऐसे ही दबा के इसके जो खाली पार्ट है इसकी साइड लॉक को बिठाना होता है। यहीं पे आप देख सकते हो कुछ इसी तरह। तो फाइनली लॉक को हमने बिठा दिया है, यहीं पे आप देख सकते हो। और ये जो लॉक है इसके ऊपर ये जो स्प्रिंग है वो आ जाएगी ताकि लॉक जो है वो हिल नहीं पाएगा। यहीं पे ये पिन भी थोड़ा सा भी नहीं हिल पाएगा। तो स्लाइड जो है इसको हमें इसी तरह फिटिंग करना होता है। स्प्रिंग अभी पहले डलेगी और उसके ऊपर यहीं पे आप देख सकते हो ये केबल केबल का इनर जो है वो इसी तरह कुछ करके ये जो स्लाइड का खाली पार्ट में बिठाना होता है, फिर स्प्रिंग को ऐसे ही छोड़ना होता है। और यहीं पे इसी तरह स्लाइड का जो खाली पार्ट्स है इसको आगे रखते हुए स्लाइड को हमें कार्बोरेटर में इंस्टॉल करना होता है। और उसके ऊपर जो इसका चूड़ी है इसको पैक कर देना है कैप का। और फाइनली इसको तो फाइनली इसको फिटिंग करके इसको करते हैं हम स्टार्ट करो। तो फाइनली बाइक को हमने स्टार्ट कर दिया है और यहीं पे आप देख सकते हो अभी कोई भी झटके नहीं ले रही है। प्रॉब्लम जो है वो हमारा बिल्कुल सोल्व हो चुका है। यहीं पे आप देख सकते हो नॉर्मल एक्सीलरेटर करके आपको दिखाता हूँ मैं।
नॉर्मल से लेकर फुल एक्सीलेटर में कोई भी अभी प्रॉब्लम नहीं दिखाई दे रहा है हमारा। तो फाइनली प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। अगर आपके साथ भी ऐसा कुछ प्रॉब्लम आया है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। तो हमारे चैनल पे ऐसे छोटे से लेकर बड़े प्रॉब्लम का, मॉडिफिकेशन का, एक्सेसरीज का, रिस्टोरेशन का, ऐसे सारे बाइक के रिलेटेड वीडियोस आता ही रहता है। तो उसको देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। हमारा शॉप यहीं पे सूरत में है, गुजरात में। अगर आप यहीं कहीं के रहने वाले हो तो यहीं पे डिस्क्रिप्शन में हमारा कॉन्टैक्ट नंबर मिल जाएगा, वहीं से जाके हमारा कॉन्टैक्ट कर सकते हो। हमारे इंस्टाग्राम की लिंक भी यहीं पे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। बाकी जल्दी मिलते हैं एक नए मजेदार वीडियो के साथ। Okay, bye bye.